जमुकश्मीर के पूर्व और गोवा के मौजूता राजपाल, सत्यपाल मरेक बागपत दोरे पर थे बागपत में एक जनसभा को सम्भोधत करते हुए कहा कि कश्मीर के राजपाल के पास कोई काम नहीं होता है कश्मीर का राजपाल केवल दारू पीता है और गोल्फ खेलता है साथ ही बिहार के सिक्षा विवस्था के बारे में भी बात की उन्होंने कहा कि जब वो बिहार के राजपाल थे तब राजप में सौ कॉलेज ऐसे थे जो निताओं के थे गवर्नर के कोई काम नहीं होता है कश्मीर में तो जो गवर्नर होता है अफसर वो दारू पीता है और गोल्फ खेलता है बाकी जगे जो गवर्नर होते हैं वो अराम से रहते हैं किसी जड़े में पढ़ते नहीं मुझे बिहार में भेजा देने कोशिश की वह सिक्षान सुधार करने की ऐसे ऐसे कॉलिस थे एक सो दस कॉलिस थे नेताओं थे जिनने एक ध्यापक नेता बेर का दाकला करते थे तीसलाग रुटे देते थे इंतान करते थे डिगरी देते मैंने सारे खतम किये वो और एक सेंट्रलाइज इंतान करा है आपको बता दे कि सत्यपाल मलिक बिहार और जम्मु कश्मीर में राजपाल की भूमी का सम्हाल चुके हैं और पिछले साल जब 5 अगस्त को जम्मु कश्मीर को विशेश राज़ का दरजा देने वाले आर्टिकल 370 को खत्म किया गया था उस वक्त सत्यपाल मलिक वहां के राजपाल थे जम्मु कश्मीर में इस बदलाव के बाद किसी भी तरह की कोई घटना ना हो इसके लिए राज़कीर प्रशास्निक मशीनरी और सुरक्षा की जिम्मेदारी उनके हाथ में थी झाले प्रह में झाले बाद किसी भी तरहा हो